आप देख रहे हैं BHBC news.
तीन जुलाई की सुबह यानी कि दो जुलाई की रात हो रही थी, uttar pradesh में ताबड़तोड़ गोलियां चल रही थी। जी हां, जिससे पूरा uttar pradesh दहल गया। कानपुर में शातिर अपराधी vikas dubey को पकड़ने गई पुलिस टीम पर हुए हमले में आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दिशा निर्देश के बाद मौके पर पहुंचे ADG law and order Prashant Kumar ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने इस घटना में पुलिस की चूक मानी है। लखनऊ से कानपुर देहात पहुंचे prashant kumar ने कहा कि इस मामले में पुलिस की तरफ से बड़ी चूक हुई है। prashant kumar सीएम योगी को अपनी रिपोर्ट देंगे। ADG ने कहा कि कानपुर पुलिस से मुखबिरी हुई या फिर किसी ने पुलिस की मुखबिरी, इस मामले में गहन जांच शुरू कर दी गई है। ADG के बयान के बाद एक बात यह भी सामने निकल कर आई कि क्या पुलिस को इस बात का अंदाजा नहीं था कि अपराधी vikas dubey इस तरह का हमला भी करा सकता है। उसके पास ए के सैंतालीस जैसे अत्याधुनिक हथियार थे। क्या पुलिस टीम इसके लिए तैयार थी? साथ ही उन्होंने कहा कि इस मामले की भी जांच होगी, हत्यारे विकास को खोजा जा रहा है। ADG ने बताया कि कानपुर में जगह-जगह पर छापेमारी हो रही है। साथ ही उन्होंने बताया कि vikas dubey का एक साथी भी हिरासत में है। सभी बॉर्डर्स को सील कर वाहनों की चेकिंग की जा रही है।
आप देख रहे हैं Bhbc News.